साल 2014 जब मैंने अपना पहला वीडियो अप्लोड किया यूट्यूब पर मेरे पास 0 सब्सक्राइबर्स थे और 0 व्यूज लेकिन फास्ट फॉरवर्ड करो 10 साल बाद आज 2024 में 15 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर्स है चैनल पर 2.3 billion से ज्यादा व्यूज इन 10 सालों की महनत, experimentation और determination के बाद जो भी मैं सीखा हूँ अब मैं आपको सिखाना चाहता हूँ कैसे आप भी YouTube को एक part-time job या full-time career बना सकते हैं शायद आपको इस बात सुनकर अपने उपर doubt हो कि एक नया YouTuber आखिर कैसे इतने बड़े-बड़े established YouTuber से compete कर पाएगा लेकिन यकीन मानिये मेरी राय में YouTube इंडिया की जो potential है हम अभी 1% भी वहां तक नहीं पहुँचें ये जरूर है कि आपको धेर सारी skills सीखनी पड़ेंगी एक top YouTuber बनने के लिए researching, script writing, video editing, cinematic videos कैसे shoot किये जाए कौनसे camera angles का इस्तिमाल किया जाए YouTube algorithm का अपने फायदे के लिए कैसे इस्तिमाल किया जाए कैसे monetization करी जाए और कैसे data analysis समझ कर channel को एक long term sustainable growth दी जाए बहुत कुछ है सीखने को लेकिन चिंता मत कीजिए मैं इस course में आपको ये सब कुछ सिखाऊंगा ये course एक step by step guide है जो आपको एक sustainable online career बनाना सिखाती है पर आपकी तरफ से minimal investment की जरुवत है एक अच्छा camera खरीदने के पैसे नहीं है चिंता मत कीजिए सब कुछ smartphone पे सिखाये जाएगा वीडियो editing software में दोनों free और paid professional software सिखाये जाएगे टोटल में साड़े 7 घंटे का ये बहुत intensive course है जो 7 अलग-अलग chapters में split किया गया है हर हफते आपके लिए एक नया chapter open up होगा आईए एक छोटा सा overview देखते हैं पहला chapter introduction है इस chapter में आप जानेंगे 2024 में social media की harsh realities के बारे में जो सबसे बड़े misconceptions है लोगों को आज के दिन social media को लेकर उन्हें हम debunk करेंगे और हम जानेंगे कि exactly किन चीजों पर आपको focus करना चाहिए ताकि आपका mindset सही जगह पर set किया जा सकते इसके बाद second week से हम अपनी intensive classes शुरू करेंगे मैं समझता हूँ कि हर YouTuber अलग होता है कुछ लोग educational वीडियोज बनाते हैं, कुछ लोग vlogs बनाते हैं, कोई travel वीडियोज तो कोई comedy वीडियोज मुझे खुद बहुत से अलग-अलग genres का experience है इसके basis पर मैं आपको बताऊँगा कि आपके interest को देखकर आपको किस type का channel बनाना चाहिए किस type के channels सबसे ज्यादा पैसे कमाते हैं, किस type के channels से सबसे ज्यादा fame मिलता है इस chapter में बड़ी detailed homework sheets दी गई हैं जो आपको अपनी journey शुरू करने में मदद करेंगी इनके जरीए आप शुरुवात की strategy सीखेंगे और lesson 2.3 से लेकर 2.5 के बीच में आप researching और scripting भी सीखेंगे Next week chapter 3 फोकस करेगा filming के ओपर इससे फरक नहीं पड़ता कि आप एक professional camera यूज करो गया नहीं यूकि मैं आपको चीज़े इस तरीके से सिखाऊँगा कि आपका smartphone भी काफी होगा शायद आप ये शौक हो जाओगे जानकर कि सारे vlog channel के videos जो मैं बनाता हूँ सिर्फ एक smartphone के दर ये बनाता हूँ हम इस chapter में ठेट सारी अलग-अलग filming techniques के बारे में सीखेंगे और जानेंगे कि कैसे audio को best capture किया जाए और कैसे lighting को master किया जाए फिर आएंगे हम अगले हफते chapter 4 पर जो focused है video editing के ओपर पहले lesson में मैं आपको एक overview दूँगा कि आज के दिन best free और paid video editing softwares कौन से है उसके बाद मैं आपको सिखाऊँगा अलग-अलग techniques video editing की क्या फर्क होता है normal videos में और बहुत बहुत अच्छे edited videos इस chapter में हम दो software का इस्तिमाल करेंगे पहला software होगा जो की free software है आपके smartphone पर और दूसरा software एक professional software होगा जिसका आप computer पर इस्तिमाल कर सकते है मैं आपको exactly वो चीज़े बताऊँगा जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए वीडियो editing करते वक्त और अपनी खुद की secret guide book भी आपको दिखाऊँगा मेरी editing guidelines की book जिसके base पर मेरे खुद के videos एरिट होते हैं फिर next week हम आएंगे chapter 5 पर जो बात करता है analytics और YouTube algorithm के बारे में यहाँ पर आपके सबसे commonly asked questions आंसर किये जाएंगे कि best time क्या होता है post करने का, मुझे कब post करना चाहिए videos को कितना often post करना चाहिए, हर हफते, हर महीने, best video length कितनी होती है हम सारे top social media platforms के algorithms को detail में discuss करेंगे YouTube, Instagram, Facebook और Twitter और फिर आएगा chapter 6 जो की सबसे interesting chapter है मेरी राय में क्योंकि यही वो chapter होगा जिसकी मदद से YouTube एक career बन पाएगा आपके लिए monetization मैं आपको दिखाऊँगा धेर सारे अलग-अलग तरीके पैसे कमाने के जितने सारे अलग-अलग sources होते हैं चाहे वो AdSense हो, Sponsorships हो, Affiliate Marketing हो, Donations हो और एक ऐसा secret तरीका जिसे ज्यादेतर YouTubers मिस कर देते हैं जिसकी वज़े से वो एक proper sustainable career नहीं बना पाते है Last week chapter 7 focused है longevity के उपर मैं आपको एक road map present करूँगा जिसके जरीए आप एक दिन 1 million followers के landmark milestone तक पहुँच पाएंगे क्या फर्क है उन लोगों में जो लोग वहां तक पहुँच पाते हैं और जो लोग वहां नहीं पहुँच पाते हैं और finally आप सीखेंगे कि इस career में कौन-कौन से अलग-अलग challenges आप face करेंगे और उन सब challenges से कैसे आपको deal करना है तो ये है दोस्तो the YouTube blueprint साथ chapters साथ हफते वो सारी skills जिनकी आपको जरूरत है एक YouTuber बनने के लिए ये मौका है आपका अपने सपने को पूरा करने का अगर आप तयार है अपनी जर्नी शुरू करने के लिए तो नीचे दिये गए join now बटन पर क्लिक कीजिए मिलते हैं कोर्स में